दोस्तों, ज़ी न्यूज़ वालों के तेवर बदलते हुए नजर आ रहे हैं। ज़ी न्यूज़ के मालिक का पहले सुर बदला, उसके बाद चैनल पर मोदी योगी शाह के रैलियों को रोक लगा दिया कि अब आपको इन तमाम नेताओं के रैलियों को लाइव नहीं दिखाना है। अब हालत ये हो गया है दोस्तों कि ज़ी न्यूज़ के मालिक ने नफरती जो एंकर पाल रखे थे, उन तमाम नफरती एंकर को धक्के देकर ज़ी न्यूज़ से बाहर कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, एकदम सही जानकारी आप तक लेकर आई हूं कि ज़ी न्यूज़ ने अपने नफरती एंकरों को पहले तो फैलाया फुलाया बढ़ाया, अब वही ज़ी न्यूज़ वाला किस तरीके से अपने तमाम बड़े नफरती एंकर को बाहर का दरवाज़ा दिखाते हुए नजर आ रहे हैं, जिनमें सबसे बड़ा नाम दीपक चौरसिया। जी हाँ, दीपक चौरसिया, पेन किलर चौरसिया, उनको ज़ी न्यूज़ ने धक्के देकर बाहर कर दिया है। साथ में प्रदीप भंडारी, जो आर भारत पर चीख चिल्लाकर फेमस हुआ था, अब वो भी जी में था, लेकिन अब उसको भी वहां से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं कि ज़ी न्यूज़ को लेकर क्या खबर सामने आ रही है और इस वक्त सोशल मीडिया पर ज़ी न्यूज़ को लेकर क्या-क्या बातें लिखी जा रही है। निगार परवीन लिखती है कि ज़ी न्यूज़ ने धक्के मारकर नफरत फैलाने वालों को सड़क पर लाकर खड़ा कर दिया है, अब इन नफरतियों को कौन रखेगा। प्रदीप भंडारी खुद कह रहा है कि dear friends, I have resign for Zee News, I will not be hosting your favourite show Taal Thok Kar, और ये फलाना ढिमकाना जो भी शो लेकर के आ रहा था उसको लेकर कह रहा है कि मैं जो है रिज़ाइन कर रहा हूँ। दूसरी तरफ खबर आया है कि दीपक चौरसिया ने भी ज़ी न्यूज़ छोड़ दिया है। तो इस तरीके से ज़ी न्यूज़ के साथ क्या हुआ है आप सभी देख रहे हैं। तो इनको लेकर जो खबर सामने आई, ट्रेंड होने लगा, लोग लिखने लगे आ, कि ज़ी न्यूज़ ने धक्के मारकर नफरत फैलाने वालों को सड़क पर लाकर खड़ा कर दिया, अब इन नफरतियों का क्या होगा, इन नफरतियों को कौन रखेगा, क्योंकि इन लोगों ने जितना नफरत फैलाना था फैला दी। वैसे नफरतियों के लिए बहुत सारे दरवाजे खुले हुए हैं दोस्तों, क्योंकि एक जगह बंद हुआ है लेकिन और भी बहुत सारे न्यूज़ चैनल हैं जहां पर नफ़रत का अड्डा धड़ल्ले से चलता है और लोगों को जहर, जी हाँ, जहर बांटते हुए ये लोग नज़र आते हैं। आपको बता दूं दोस्तों कि यही ज़ी न्यूज़ है जिसने कई जहरीले नफ़रतों को, जी हाँ, बाज़ार में प्रोडक्शन दिया है। कई नाम ऐसे हैं जो ज़ी न्यूज़ से अपना करियर शुरू करते हुए नज़र आए और फिर अलग-अलग चैनल पर गए हैं, जिनमें बहुत सारे नाम हैं। रूबिका लियाकत है, अमन चोपड़ा है, खोपड़ा है, बहुत सारे लोग हैं। अब आपको बता दें दोस्तों कि कैसे जो है ज़ी न्यूज़ के मालिक का एकदम से हृदय परिवर्तन हो गया। दरअसल कहा जा रहा है कि ज़ी न्यूज़ के मालिक को इस बार बीजेपी ने राज्यसभा टिकट नहीं दिया, जिसकी वजह से ज़ी न्यूज़ के मालिक काफ़ी, जो सुभाष चंद्रा हैं, वो काफ़ी खफा हुए और खफा इतने हो गए कि वो राम और रावण की तुलना करने लगे, फिर प्रेस की स्वतंत्रता पर बात करने लगे और अब तो ज़ी न्यूज़ में जो नफ़रत परोसा करते थे उन सबको एक एक करके tata bye bye, tata bye bye कर दिया कि निकलो तुम, दफ़ा हो जाओ। तो इस तरीके से ज़ी न्यूज़ के नफ़रतियों पर ज़ी का चाबुक चला है।
वैसे दोस्तों, इन लोगों को सिर्फ और सिर्फ सत्ता से, पैसे से प्रेम है। एक बात गांठ कर लीजिएगा, कान में जो है खोस लीजिएगा, गांठ बांध लीजिएगा, ये लोग आपके लिए खबर दिखाने नहीं आते। इन लोगों को सिर्फ सत्ता, पावर, पैसे से मतलब है। आज इधर नहीं मिला तो इधर लुढ़क गए, उधर नहीं मिला तो इधर लुढ़क गए। तो इनकी बातों पर अब जनता यकीन करना बंद कर दे। जनता को अपना दिमाग चलाना चाहिए और आपको अपना जो सोच है वो देखना चाहिए कि किस तरीके से इन लोगों ने पहले तो नफ़रत फैलाया और जब नफ़रत का इनको इनाम नहीं मिला तो फिर ये पलटी मारते हुए नज़र आए हैं। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।